और इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर कल दो पहर तीन बढ़े तक लोग सभा चुनावों की तारिखों का अईलान होगा निज्जेट इन इंडिया पर ये सबसे बड़ी खबर देख रहे हैं आप तो इस वक्की बड़ी कबर आपको बता रहे हैं इंतिजार बेसबरी से किया जा रहा था कि आखिर चुनावायो कब एलान करेगा तारिखों का और आप कहा जा रहा है कि कल तीन बजे का वो समय होगा जब चुनावू की तारिखों का एलान चुनावायो की ओर से कर दिया गानी उसे टिन इंडिया के माने सयोगी नीरज जुड़ रहे हैं सीधे उनका रूप करेंगे नीरज क्या और अपडेट आपके पास इस बात की 99% समभावना है कि अगर अंतिम तौर्पे कोई ग्लीचेज ना है तो चुनावाव कल चुनाव की घोस्ता रहे हैं लोगसफा चुनाव के साथ चार राज्यों के विधान सभाव चुनाव की घोस्ता होगी अरुनाचर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, थिक्किम, उडिशा, इसके अलावा सवाल ही है, कि क्या जम्मू कस्मीर में चुनाओ की घोशना होगी की नहीं, विधान सभा चुनाओ की बात कर रहा हूं, तो जम्मू कस्मीर को लेकर अभी question mark है, चुनाओ अगनों स्था किया है कि नहीं, कि वहा घोशना कराई जाए कि नहीं, लेकिन नीराज आप ये बता रहे हैं कि हमें अभी आधिकारिक गोशना के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा लेकिन जैसा की सूत्र हमारे जानकारी दे रहे हैं नीज जेट इन इंडिया को जैसा बता रहे हैं उसके मताबिक कल ऐलान किया जा सकता है आज की ये बैठक इसी सिलसले में थी इनी इस तमाम बातों कुले कर आज समिक्षा भी होगी नीराज देखे बिलकुल आज की बैठक में इनी बातों की समिक्षा होई है और उसमें लगभग सहमती बन गई है कि चुनाओ की घोसना जल्द की जाए कभी भी की जाए और अगर आधिकारी घोसना का जिक्र कर रहे हैं कि कब एलान होगा तो वो जानकारी तो कल आएगी चुनाओ की तरफ से अगर कल होगी तो लेकिन सुत्रों ने हमें बताया है कि कल चुनाओ की घोसना होगी और दोपहर में होगी चुनाओ की घोसना आम तोर पे दो से तीन बज़े होता है लोगसबा चुनावों की तारिखों का ऐलान कल किया जाएगा कल दोपहर तीन बजे का वो वक्त होगा जब चुनावों की तारिखों का ऐलान कर दिया जाएगा इससे पहले आज एक बैठक होती है मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्तूं की बैठा जो दो चुनाव आयुक्त हैं उन्हें आज ही पदबार समाला है कल उनका चैन किया गया था और इसी वज़े से जो प्रक्रिया थी कही न कहीं रुखी हुई थी लेकिन अब आगे भढ़ती हुई बिल्कुल और नीरज हमारे साथ जुड़े हुए हैं नीरज 2019 की अगर हम बात करें 2019 की अगर हम बात करें नीरज तब तारिखों का एलान 10 मार्च को ही कर दिया गया था इस बार कुछ देरी जरूर हुई है और ऐसे मैं कहाई यह जा सकता है कि अब और देरी की उमीद नहीं है आप देखें लोकसभा चुनाओ की घोष्णा पिछली बार रवीवार को की गई थी 7 चरणों में लोकसभा के चुनाओ हुए 23 बार 6 से 7 चरणों में लोकसभा के चुनाओ होंगे थिती जो है अटकी पड़ी है हो सकता है जम्मू कस्मिर विधान सभा चुनाओ की घोसना के लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पड़े सायद विधान सभा चुनाओ की घोसना के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़े लेकिन आपको बता दे कि लोग सभा चुनाओ की घोसना न्यूजेटिन इंडिया को जो सुत्रों से जानकारी मिली है वो कल हो सकती है जो जानकारी मिली है न्यूजेटिन इंडिया को कल लोगसभा चुनाओ की घोसना दोपहर में चुनावाय कर सकता है और अगर किसी टेकनिकल ग्लिच की क्योंकि ये घोसना की तारीक ऐसी चीजे हो हो सकती है विज्ञान भवन में दोपहर दो से तीन बजे के आसपास ये घोसना हो सकती है और इसका हमें थोड़ा इंतिजार करना होगा आधिकारिक जानकारी का सुत्रों के हवाले से जो कबर है कि चुनावा एक कल लोग सभा चुनाव की और विधान सभा चुनाव की घोसना करेगा तीनों चुनावा एक तो की बैठा के बाद ये तैह हुआ है कि जल्दी से घोसना की जाए जी वो कौन-कौन से राजे होंगे नीरा जहां पर जिनको प्रमुकता से आगे रखेगा चुनावा आयो कि ऐसे कई सारे राजे हैं जहां पर सीटे बहुत जादा है तो किन-किन चरणों में कहां कहां पर कैसे-कैसे मद्दान होगा उसको लेकर क्या कोई किसी तरीके की जानकारी देखिए उत्तर प्रदेश में छे या साथ चरण में लोकसभा के चुनाव कराये जाएंगे बंगाल में छे या साथ चरण में चुनाव कराये जाएंगे विहार में छे या साथ वहां भी हो सकता है अगर मध्य प्रदेस की बात करें तो तीन से चार चरन में वहाँ लोगसभा के चुनाओ कराए जाएंगे, राजस्थान में दो चरनों में चुनाओ कराए जाएंगे, दिल्ली में एक चरन में होगा, उतराखन में एक चरन में, हिमाचल प्रदेस में एक चरन में, पंजाब म जम्मू कस्मीर में लोगसभा चुनाओ। उडिसा में एक चरन ज्यादा संभावना है दो चरन भी हो सकते हैं तमिलनाडू में एक चरन केरल में एक चरन में लोगसभा के चुनाओ कराये जाएंगे इसके अलावा अगर करनाटक की बात करें तो करनाटक में एक चरन या दो चरनों में वहां चुनाओ कराये जा सकते हैं गुजरात में एक चरण में चुनाओ कराए जाएंगे जारखन में दो से तीन चरणों में लोगसभा के चुनाओ कराए जा सकते हैं मध्य प्रदेश का हमने बताया कि तीन से चार चरणों में लोगसभा के चुनाओ कराए जा सकते हैं भारत के ज्यादा तर्यश्य हैं वहां एक एक चर्णों में चुनाव कराय कि बात करेंगे। तो दो से तीन चर्णों में वहां लोकुसभा का चुनाव कराया सकता है। तो यह आँ Ride Am A farm अगर सरसरी इसमाद निज्चित हो गया है, कि कली तारिकों का एलान किया जाएगा, अभी तक देड को लेकर भी असमन रिष्टा हती है, लेकिन क्या अभी यह निश्चित है तीक सामने आ एकारिक तोर पर पहुक पहले, यह जैनकारी सामने आ गई है और चुनाव आयोग तीन बज़े गोसना करेगा बिसके इस वक्ती सबसे बड़ी खबर दे देते हैं कल चुनाव की तारिखों का ऐलान किया जाएगा यानि चुनावी शंखनाद कल हो जाएगा इंतिजार अब खत्म हो चुका है कल चुनाव की तारिखों का ऐलान होगा और तीन बजे का वो वक्त रखा गया है जब चुनाव की तारिखों का ऐलान किया जाएगा जो सरीके से चुनावी हलचल बढ़ी हुई है ये तय था कि बहुत जल्द ही election commission यानि की चुनावायोग जो है वो तारिखों का एलान करेगा और आज ये एहम meeting हुई मुख्य चुनावायोग तर बाकी के दो जो चुनावायोग थे उनके बीच समीक्षा की गई तयारियों को लेकर की आखिर चुनावायोग कितना तयार है और अलग-अलग चरणों में मतदान कराने को लेकर election commission की तयारियों की समीक्षा चर्चा और उसके बाद कल की तारीक फाइनल कर ली गई है जब तीन बज़े के बाद चुनावायोग लोग समा चुनाव की तारीकों का एलान करने जा रहा है नीरज हमारे सयोगी लगातार ब वक्त करना है देखे बिल्कुल चुनाव का चुनाव की घोसना जो है दो विंडो रखा था चुनावाग ने आज और कल का लेकिन अब कल चुनाव की घोसना होगी जम्मू कस्मीर की विधान सभा चुनाव की घोसना साथ में होगी कि नहीं इसकी गुंजाई सभी जो हमें ह खोसना के लिए आधिकारी तोरके चुनावा एगने अहलान किया गया। जब आप से बात हो रहे थी उसी दोरान उनकी तरफ से प्रेस रिलीज आया। आप से बात ही हो रहे थी कि दोपार का कोई वक्त मुकरर्ण किया जाएगा। लेकिन उसमें तीन बजे का ही वक्त था, तीन बजे से चुनाओ की घोसना का एलान किया जाएगा और अगले एक से डेर घंट में, यानि साड़े चार बजे तक चुनाओ की घोसना पूरी कर दी जाएगी, कल चुनाओ की घोसना के साथ ही चुनाओ आचार संगीता लागू हो माई के अंतिम हफते में या फिर जून के पहले हफते में माई के अंतिम हफते के दौरान या जून के पहले हफते में मतगन्ना की तारीक होगी इसके अलबा जो चुनाव की तारीक होगी झाल झाल